Hello guys, my name is Pawan Nagar and you are watching TCML। And देखिए इन this video हम आपसे बात करेंगे ankle joint के ऊपर। एंड देखिए जिस तरह से हमने शोल्डर joint, हिप joint और एल्बो joint को एट पॉइंट के अंदर फिनिश किया था, तो उसी तरह से हम ankle joint को भी इन्हीं एट पॉइंट के अंदर फिनिश करेंगे और इसका वन पेज चार्ट बनाएंगे। ओवरऑल न्यू है कि फोर joint और ओनली वन कॉन्सेप्ट, और वो वन कॉन्सेप्ट क्या है, एट पॉइंट वाला वन कॉन्सेप्ट। ओके एंड देखिए आगे वाले वीडियो के दो पार्ट होने वाले हैं। एंड पहले वाले वीडियो में हम आपसे बात करेंगे पूरी की पूरी प्लानिंग या फिर बोल दीजिए स्ट्रेटजी के ऊपर कि जो हमारा ankle joint का वन पेज चार्ट होगा वो आपको कैसे बनाना है। ओके एंड वीडियो का सेकंड पार्ट यानी कि सजेशंस, मतलब कि हम आपको कुछ चार्ट सजेस्ट करेंगे वीडियो के सेकंड पार्ट के अंदर, ताकि आपको फीलिंग आ सके कि यस मैंने यार ankle joint पहले से ही पढ़ रखा है, बिना बात में टेंशन ले रहा था। ओके तो ओवरऑल वीडियो के दो पार्ट होने वाले हैं। ओके एंड जो देखिए सेकंड पार्ट है ना, इसमें तो आपको मज़ा आने वाला है, क्योंकि मैंने क्या बोला कि आपको फीलिंग आएगी कि यार मैंने ankle joint पहले से ही पढ़ रखा है, बिना बात में टेंशन ले रहा था, बिना बात में हवा बना रहा था, यार ankle joint इतना तगड़ा है, इतना है, ऐसा है, ऐसा है। देखिए ऐसा कुछ नहीं है। सबसे छोटा joint कौन सा है, ankle joint. मतलब आपने अभी ऊपर के तीन joint पढ़े होंगे ना, तो उन तीनों joint में से भी सबसे छोटा joint कौन सा है, ankle joint है। बहुत ही कम कंटेंट है और वो सारा कंटेंट भी हमने पहले से पढ़ रखा है। ओके तो आप टेंशन ना लीजिए, जैसे जैसे हम आगे चार्ट बनाएंगे तो आपको एकदम फीलिंग आती जाएगी। ओके एंड अब हम आते हैं हमारे वीडियो के फर्स्ट पार्ट यानी कि पूरी की पूरी प्लानिंग या बोल दीजिए स्ट्रेटजी के ऊपर। ओके एंड देखिए स्ट्रेटजी का हमारा बिल्कुल सिंपल सा फंडा है। हम नॉर्मली क्या करते हैं, पहले पूरा का पूरा थ्योरेटिकल पोर्शन बताएंगे आपको, उसके बाद पूरे के पूरे डायग्राम्स बताएंगे एंड उसके बाद पूरे के पूरे Clinicals बताएंगे। पहले ये तीन काम करेंगे और इन तीन काम को कहाँ करेंगे, एक पेज के अंदर करेंगे। मतलब इधर क्या दिख रहा है आपको, this is the theoretical portion of ankle joint and यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, this is the diagrams of ankle joint one two three four and उसके बाद आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, these are clinicals, sprain, bursitis, strain, examinations, Babinski sign, ankle block, foot drop, ये सारे क्या हैं हमारे Clinicals, किसके, ankle joint के Clinicals. तो इन्हीं तीन पॉइंट को दिमाग में रखते हुए हम पूरा का पूरा one page chart of ankle joint बनाएंगे। तीन पॉइंट क्या, थ्योरेटिकल पोर्शन, Diagram और क्लिनिकल। एंड जैसे ही हमारा ये वन पेज चार्ट फिर कंप्लीट होगा तो फिर इस एक पेज चार्ट की एक एक लाइन को हम हमारे मॉडल से एक्सप्लेन करेंगे, रियल बोन से एक्सप्लेन करेंगे। मतलब कि ankle joint के अंदर आप क्या पढ़ते हो, दो बोन्स पढ़ते हो, मतलब सॉरी तीन बोन्स पढ़ते हो। तीन बोन्स कौन सी, फिबुला, टीबिया और टेलस।
तो this is our fibula bone, this is our tibia bone and this is our talus bone. देखिए जो ये मॉडल आपको बगल में दिख रहा है ना, ये वाला मॉडल मैंने कहाँ एक्सप्लेन कर रखा है, हमारे टेलो कैल्केनियो नेविकुलर joint के अंदर। नाम से क्लियर है भाई, ये बल्ब को मैं क्या समझ रहा हूँ, टेलस बोन। तो this is talo, this is calcaneum bone, this is navicular bone, this is talo calcaneo navicular joint. Okay, and इसी के बगल में क्या होता है हमारा ankle joint. ओके, मतलब टेलो कैल्केनियो नेविकुलर वाले joint का जो मॉडल है उसे हम ankle joint को समझने में भी यूज करेंगे, क्योंकि जो ये टेलस है ये टेलो कैल्केनियो नेविकुलर joint भी बनाती हैं, ये हमारे ankle joint में भी पार्टिसिपेट करती हैं। ओके, तो I hope आप पूरी की पूरी प्लानिंग समझ गए होंगे कि पहले मुझे one page chart of ankle joint बनाना है एंड सेकंड पार्ट के अंदर हम इस one page chart of ankle joint को पूरे के पूरे बोन्स और मॉडल से एक्सप्लेन करेंगे। ओके, तो हमारा फर्स्ट पार्ट वीडियो का फिनिश होता है एंड अब हम आते हैं हमारे वीडियो के सेकंड पार्ट यानी कि सजेशन वाले चार्ट के ऊपर। मतलब कि यार अगर आप चाहते हो कि आपको जो ankle joint वाला चार्ट है वो नया नया ना लगे, आपको फीलिंग आई कि यार ankle joint तो मैंने पहले से ही पढ़ रखा था, बिना बातें मैं टेंशन ले रहा था, ankle joint बहुत ही सिंपल है, मतलब अगर इस टाइप की फीलिंग चाहिए ना तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पहले ये हमारे एट चार्ट बनाने पड़ेंगे। और देखिए ये एट चार्ट नए नहीं हैं, इनमें से मैक्सिमम चार्ट आपने पहले से ही बना रखे होंगे। ओके, और अगर बना रखे हों तो यार एक बार रिवीजन कर लेना ताकि जो ankle joint वाला चार्ट है वो आपको नया नया ना लगे। ओके, एंड अब हम आते हैं एट चार्ट के ऊपर कि यार ये एट चार्ट कौन कौन से हैं। ओके, तो सबसे पहले जो तीन चार्ट हैं वो है रेटिनाकुलम वाले चार्ट। मतलब कि यार आपको पता होगा ना, आप अपर लिम्ब के अंदर दो रेटिनाकुलम पढ़ते हो, फ्लेक्सर और extensor retinaculum of upper limb, and lower limb के अंदर क्या पढ़ते हो, तीन रेटिनाकुलम। तीन कौन से, Extensor Retinaculum, Flexor Retinaculum और Peroneal Retinaculum. तो आप पहले से ये तीनों चार्ट बना लेना, अगर बना रखे हो तो एक बार रिवीजन कर लेना ताकि आपको ankle joint का चार्ट नया नया ना लगे। एंड इन तीनों रेटिनाकुलम को आप कहाँ पढ़ोगे, रिलेशंस ऑफ ankle joint के अंदर। अरे यार मैंने बोला था ना कि ankle joint को भी इन्हीं एट पॉइंट के अंदर फिनिश करेंगे, तो तीनों रेटिनाकुलम को, तीनों लोअर लिम्ब के रेटिनाकुलम को आप कहाँ पढ़ोगे, रिलेशंस ऑफ ankle joint के अंदर। ओके, एंड इस टाइप के चार्ट बनाए थे हमने, this is extensor retinaculum, this is flexor retinaculum and this is peroneal retinaculum. Okay, तो आठ में से तीन चार्ट हो गए। उसी के साथ मैंने बोला था कि जो ankle joint है वो तीन बोन से मिलके बना होता है। तीन बोन कौन सी, दो तो आपको यहाँ पे दिख ही रही हैं, टीबिया, फिबुला, और तीसरी कौन सी होती है, this is talus bone. Okay, तीन बोन से मिलके बना होता है, मतलब मतलब आपको बोन के चार्ट पहले से बनाने होंगे। और कौन कौन से बोन के चार्ट, टीबिया और फिबुला वाले चार्ट। मतलब कि this is our one page chart of tibia bone. एक पेज के अंदर पूरी Tibia Bone फिनिश है, पूरा का पूरा साइड डिटर्मिनेशन, एक्सटर्नल फीचर्स और अटैचमेंट, एक पेज के अंदर पूरी की पूरी Fibula Bone फिनिश है।
वही पूरा का पूरा साइट डिटर्मिनेशन, एक्सटर्नल फीचर्स और अटैचमेंट। फिबुला तो यार अभी हाल ही में अपलोड की है। एंड यार आप इन दोनों चार्ट को, जो बोन के चार्ट है, इन्हें आप कहाँ पढ़ोगे? इन्हें आप पढ़ोगे फीचर्स और लिगामेंट के अंदर। मतलब जब हम ankle joint को एक्सप्लेन करेंगे और ankle joint का जो फर्स्ट और सेकंड पॉइंट होगा उनके अंदर हम पढ़ेंगे, या फिर बोल दीजिए उनके अंदर ये दोनों बोन वाले चार्ट काम आएंगे। ओके, तो इन दोनों चार्ट को भी आप बना लेना, अगर बना रखे हो तो एक बार रिवीजन कर लेना ताकि आपको ankle joint में मज़ा आए। ओके, उसके बाद जो हमारा अगला चार्ट है वो है ये मॉडल वाला चार्ट। और मैंने क्या बोला था, this is the model of Talocalcaneonavicular joint. ये बल्ब क्या है, this is talus bone, this is calcaneum bone, this is navicular bone. और देखिए मैं इस मॉडल पर बार बार फोर्स क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि जो टेलो कैल्केनियो नेविकुलर joint है, this is ball and socket type joint. आप पढ़ते हो ना शोल्डर joint, हिप joint और टेलो कैल्केनियो नेविकुलर joint, तीनों के तीनों क्या होते हैं, ball and socket type joint. और इस joint का जो मोमेंट है वो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसमें कौन सा मोमेंट होता है, हमारा इन्वर्जन और इवर्जन ऑफ फुट। ओवरऑल ये ball and socket type joint होता है, इसीलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस वाले joint से तीन टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तीन टाइप से कौन से? सबसे पहला तो पूरा joint पूछ लेंगे कि explain talocalcaneonavicular joint. Second question आ सकता है इसके लिगामेंट से, सेपरेट लिगामेंट से शॉर्ट क्वेश्चन पिकअप हो सकता है। और कौन सा लिगामेंट? स्प्रिंग लिगामेंट से। ओके, एंड थर्ड क्वेश्चन कौन सा आएगा, इसके मोमेंट से कि एक्सप्लेन इन्वर्जन और इवर्जन ऑफ फुट। तो ये तीन टाइप के क्वेश्चन हमारे टेलो कैल्केनियो नेविकुलर joint से पिकअप हो सकते हैं। और हमारा अगला चार्ट उसी का ही है। मतलब पहले हमने पूरे के पूरे टेलो कैल्केनियो नेविकुलर joint को, पूरे के पूरे थ्योरेटिकल पोर्शन, पूरे के पूरे Diagram, पूरे के पूरे लिगामेंट को एक पेज के अंदर फिनिश कर रखा है। और फिर इस और फिर इस one page chart of talocalcaneonavicular joint को मैंने पूरा का पूरा मॉडल से एक्सप्लेन कर रखा है। ये बल्ब क्या है, टेलस बोन, तो talo calcaneum bone, this is calcaneum bone, this is navicular bone, तो टेलो कैल्केनियो नेविकुलर joint. ओके, तो ये चार्ट भी बना लेना क्योंकि इस joint के बगल में ही क्या होता है, ankle joint होता है। ओके, I hope आप समझ रहे होंगे। तो ये हो गया। उसी के साथ देखिए जो हमारा अगला चार्ट आता है वो आता है फुट ड्रॉप और रिस्ट ड्रॉप का। क्योंकि आप जो हमारा ankle joint है उसके अंदर आप क्या पढ़ोगे, कॉमन पेरोनियल नर्व पढ़ोगे। अगर कॉमन पेरोनियल नर्व में कोई भी लफड़ा हो गया तो क्या हो जाएगा, फुट ड्रॉप हो जाएगा। एंड फुट ड्रॉप होने से क्या होगा, फुट हमारा इवर्जन नहीं कर पाएगा, फुट हमारा डोर्सीफ्लेक्शन नहीं कर पाएगा। एंड इवर्जन और इन्वर्जन इसे आप कहाँ पढ़ोगे, इस वाले मॉडल के अंदर, movement of talocalcaneonavicular joint के अंदर। एंड डोर्सीफ्लेक्शन और प्लांटर फ्लेक्शन इन्हें आप कहाँ पढ़ोगे, मोमेंट ऑफ ankle joint के अंदर। ओके, तो जो फुट ड्रॉप होता है ना, फुट ड्रॉप में ये वाला भी लफड़ा करेगा और ankle joint भी लफड़ा करेगा। इसमें क्या होगा, हमारा ईवर्जन, क्या नहीं हो पाएगा, यहाँ लिख रखा है मैंने सब कुछ। हमारा फुट का ईवर्जन नहीं हो पाएगा, हमारा डोर्सिफ्लेक्शन नहीं हो पाएगा। ओके, तो ईवर्जन यानी कि मैं बात कर रहा हूँ टेलोकैल्केनियो नेविकुलर joint की, फुट डोर्सिफ्लेक्शन यानी कि किसकी बात हो रही है, ankle joint की। ओके, क्योंकि ये वाला मोमेंट मेनली ankle joint में होता है, सपोर्टिंग में तो अगल बगल वाले करते ही हैं, बट मेनली कहाँ होता है, ankle joint में। तो ओवरऑल जब आप फुट ड्रॉप और रिस्ट ड्रॉप पढ़ोगे तो आपको मज़ा आएगा, क्योंकि इसे भी हम कहाँ बताएंगे, Clinicals में। अरे भाई मैंने बताया था ना यार कि ankle joint के Clinicals पढ़ेंगे, स्प्रेन, बर्साइटिस, स्ट्रेन, एग्जामिनेशन, फिर यहाँ बताया था मैंने बबन्स की साइन, यहाँ बताया था मैंने फुट ड्रॉप। फुट ड्रॉप यानी कि कॉमन पेरोनियल नर्व डैमेज हो गई, फुट ड्रॉप हो गया। एंड इसी के अपोजिट, इसी के पैरेलल आप अपर लिम्ब में क्या पढ़ते हो, रिस्ट ड्रॉप, मतलब हमारी रिस्ट गिर गई। एंड रिस्ट कब गिर गई, जब हमारी एक्सटेंसर मसल पैरालिसिस हो गई। और एक्सटेंसर मसल को कौन सप्लाई करती है, हमारी रेडियल नर्व। अगर रेडियल नर्व गई तो हमारी रिस्ट ड्रॉप हो गया, कॉमन पेरोनियल नर्व गई तो क्या हो गया, फुट ड्रॉप। आप एक चार्ट बनाना, आपको मज़ा आएगा। ओके, तो बता दिया ये वाला चार्ट हम ankle joint के चार्ट में कहाँ पढ़ेंगे। ओके, एंड ये वाला चार्ट तो मैंने बता ही दिया, टेलोकैल्केनियो नेविकुलर joint वाला, मतलब ये वाला टेलोकैल्केनियो नेविकुलर joint का model and this is theoretical portion वाला चार्ट। ओके, एंड जो हमारा लास्ट एंड फाइनल जो एट्थ चार्ट है वो है लोअर लिम्ब की आर्टरीज वाला चार्ट। मतलब कि यार लोअर लिम्ब के अंदर मेजर आर्टरीज कौन कौन सी होती हैं, वो किस मैनर में डिवाइड होती है। आपको पता होगा ना, common peroneal extensor, sorry common iliac artery, external iliac, internal iliac. External iliac ने जैसे ही इंग्वाइनल लिगामेंट क्रॉस किया क्या बन गई, फिमोरल। फिर फिमोरल की बहुत सारी ब्रांचेज होती हैं, उसके बाद ये बन गई पॉप्लिटियल, उसके बाद ये बनती है anterior and posterior tibial, common peroneal. Overall किस तरह से मेजर आर्टरी डिवाइड होती हैं, उनकी क्या क्या ब्रांचेज होती हैं, उन सारों की बात मैंने इस लोअर लिम्ब की आर्टरीज वाले चार्ट में कर रखी है। ओके, देखिए मैं जितने भी चार्ट बता रहा हूँ इन सभी चार्ट के वीडियो लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और आप इन सभी चार्ट को डायरेक्ट यूट्यूब पे सर्च भी कर सकते हो। कैसे? डायरेक्ट लिख देना टेलोकैल्केनियो नेविकुलर joint, बाद में लिख देना tcml। मतलब जब आप यूट्यूब पे सर्च करो, अगर आपको फुट ड्रॉप वाली वीडियो सर्च करनी है यूट्यूब पर तो डायरेक्ट सर्च करना फुट ड्रॉप, बाद में लिख देना tcml। आपको Fibula Bone का चार्ट सर्च करना हो तो लिख देना फुट Fibula Bone, बाद में लिख देना tcml। मतलब हर टॉपिक के बाद में tcml लिखना है ताकि जो tcml के वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिल जाए। ओके, तो ये हो गया। तो ओवरऑल देखिए जो ये लोअर लिम्ब की आर्टरीज वाला चार्ट है ना, ये आपके कहाँ काम आएगा, मतलब ankle joint में आप कहाँ हेल्प करेगा, हमारी ब्लड सप्लाई, हमारी blood supply of ankle joint and relations of ankle joint के अंदर। ओके, देखिए जितने भी मैंने चार्ट बताए हैं ना, इनके मल्टीपल बेनिफिट्स हैं।
मतलब कि इन सभी चार्ट से टॉपिक तो कंप्लीट हो ही रहे हैं, मतलब फुट ड्रॉप तो कंप्लीट हो ही रहा है, उसी के साथ आप फुट ड्रॉप को ankle joint में भी चिपका सकते हो, और उसी के साथ अगर आप ये वाला चार्ट बनाओगे तो इससे पूरे के पूरे अनास्टमोसिस कंप्लीट होते हैं। आप पढ़ते हो ना trochanteric anastomosis, cruciate anastomosis, genicular anastomosis, okay. मतलब जो भी मैंने एट चार्ट बताए हैं इनके मल्टीपल बेनिफिट्स हैं, मल्टीपल टॉपिक्स में आपको बेनिफिट मिलेगा, बहुत सारी जगह आपके ये काम आएंगे। ओके, तो इसी के साथ हमारा this is the first video of ankle joint पूरा का पूरा फिनिश होता है। एंड पूरी वीडियो को मैंने दो पार्ट के अंदर फिनिश कर दिया कि कैसे हमें चार्ट बनाना है, और अगर आपको इस चार्ट में और भी ज़्यादा मज़ा लेना है तो आपको ये एट चार्ट बनाने हैं। ओके, एंड I hope आपको मज़ा आया होगा। एंड यार अगर वीडियो में दम लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, वीडियो पर कमेंट ज़रूर करके जाना कि आपको कैसी लगी वीडियो। Okay and bye.